Arsh news की सारी खबरें आप तक।
भीकम सिंह कॉलोनी के निगम के स्कूल में डीएम प्रांजिल पाटिल के आदेश की अनदेखी की नहीं लगने दिया वैक्सीनेशन सेंटर। शुक्रवार की सुबह पूर्वी दिल्ली नगर निगम प्रतिभा विद्यालय भीकम सिंह कॉलोनी विश्वास नगर वार्ड नंबर सत्रह ई में कोरोना वैक्सीन कैंप लगाने का आदेश शाहदरा जिला की डीएम प्रांजिल पाटिल द्वारा संबंधित अधिकारियों को दिए गए थे, जिसकी सूचना स्कूल के दोनों पालियों की प्रिंसिपल को दे दी गई थी। लेकिन सारे डॉक्टर व स्टाफ स्कूल के गेट के बाहर खड़े रहे, लेकिन स्कूल का गेट किसी ने नहीं खोला। यहाँ तक कि दोनों ही प्रिंसिपलों ने उनको अंदर नहीं आने दिया और जो वैक्सीन लगाने आए लोग थे उनसे भी बुरा भला किया और वहाँ से जाने दिया। वहीं आरडब्ल्यू के लोगों ने कहा कि इन दोनों प्रिंसिपल के खिलाफ शिकायत करेंगे और इन दोनों को सस्पेंड करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि देश में तीसरी लहर आने की पहले ही बात की जा चुकी है। दिल्ली में भी अब केस बढ़ने लगे हैं और सरकारी आदेश है कि जिसको वैक्सीन नहीं लगी है उसको जल्द से जल्द वैक्सीन लगाई जाए, जिससे कि कोरोना जैसी बीमारी से बचाव हो सके। और जहां आप देख सकते हैं कि शुक्रवार की सुबह से लेकर शाम तक स्कूल का गेट खोला नहीं गया। डॉक्टर शाम तक स्कूल के गेट के बाहर खड़े रहे, मगर स्कूल के जो प्रिंसिपल थे, मॉर्निंग शिफ्ट और इवनिंग शिफ्ट, इन दोनों ने डॉक्टरों और नर्सों को और सिविल डिफेंस के जवानों को अंदर नहीं आने दिया। डीएम के निर्देश का पालन नहीं किया।